नमस्कार, आप देख रहे हैं NEWSONE11 और मैं हूं आपके साथ निर्भय किशोर। हर तरीके से देखें तो देश कहीं ना कहीं आर्थिक संकट से जूझ रहा है। हालांकि सरकार ने इस बात को नहीं माना, लेकिन पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने अब अर्थव्यवस्था को लेकर के अपना रुख प्रकट किया है। प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह ने अर्थव्यवस्था के मुद्दे पर मोदी सरकार को घेरा है। उन्होंने कहा कि मोदी सरकार को सुर्खियां बटोरने की राजनीति से बाहर निकलकर देश के सामने खड़ी आर्थिक चुनौती से निपटने की जरूरत है। जिस तरीके से सरकार को लेकर के कई ऐसे फैसले का विरोध हो रहा है, उसके बाद साफ तौर पर पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह की जुबानी जो है वो इस बार तीखा तेवर सिर्फ और सिर्फ मोदी सरकार के दूसरे कार्यकाल पे आया है। हालांकि इससे पहले उनको देखे थे तो उनको ऐसा कहा जाता था कि वो कुछ बोलते नहीं हैं, लेकिन वो जब भी बोलते हैं कुछ बेहतर बोलते हैं। इससे पहले अगर बात करें तो मनमोहन सिंह को लेकर के करें तो देश के एक अच्छे अर्थशास्त्री के रूप में भी उन्होंने जा, उनको जाना जाता है। इस बीच इस तरीके के जो बयानबाजी उन्होंने की है मोदी सरकार को लेकर, इसे भी काफी बड़े नजर से देखा जा रहा है, क्योंकि उन्होंने जिस तरीके से देश को देखा है, राजनीतिक पटल से अगर अलग होकर के देखें तो प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह की जो ये बातें हैं वो बहुत कुछ कहती है। साथ ही उन्होंने कहा है कि सरकार को मान लेना चाहिए कि हम आर्थिक संकट का सामना कर रहे हैं। एक निजी मीडिया में साक्षात्कार के दौरान उन्होंने कहा कि एक दूसरे तरह से संकट से हम घिरते जा रहे हैं। एक लंबे समय तक चलने वाली आर्थिक सुस्ती जो पूरी तरीके से सरकार को परेशान करेगी, स्ट्रक्चरल और साइकिलिंग दोनों तरीके से सरकार को परेशान करने के लिए अब ये जो फैसले हैं वो आगे बढ़ रहे हैं। हमें ये मानना होगा कि हम संकट से घिरते जा रहे हैं। सरकार को लोगों पर भरोसा जताना चाहिए। यह दुर्भाग्यपूर्ण है कि मोदी सरकार की ओर से इस तरीके का कोई उपाय होता नहीं दिख रहा है। मनमोहन सिंह ने जिस तरीके से इस बातों को लेकर के घेरा है मोदी सरकार को, अगर इसको पिछले कई ऐसे फैसले को लेकर के देखें तो जिस तरीके से बैंकों के विलय के बाद एक बार बैंकिंग सेक्टर ने सरकार को घेरने के लिए सरकार के फैसलों को किनार करते हुए सरकार के जिस तरीके से सरकार ने फैसले लिए हैं उसको पूरे तरीके से खारिज करते हुए अब सरकार के विरोध में खड़ी होती दिख रही है। उस बीच पूर्व प्रधानमंत्री का ये बयान उनको और शक्ति दे सकता है। मनमोहन सिंह ने कहा कि भारत में अनौपचारिक अर्थव्यवस्था है जो कैश पर चलती है, इसे ब्लैक इकोनॉमी नहीं कह सकते। कृषि क्षेत्र में जीडीपी का 15% हिस्सा है जो मुख्य रूप से नकदी पर चलता है। यानी कि उनके जो उनके दृश्य को अगर देखें या फिर उन्होंने जिस तरीके से इस बातों को कहा है, इस बातों को कहीं भी इनकार नहीं किया जा सकता, क्योंकि कृषि क्षेत्र जो है वो दो बिहार है, माफ कीजिएगा, दो भारत हैं, उसके एक दूसरी भारत की बात करें, एक भारत और हिंदुस्तान, देश को दो रूपों में देखा जाता है, एक भारत और दूसरा हिंदुस्तान। और किसानों का जो सबसे ज्यादा आबादी है वो भारत में बसती है, हिंदुस्तान में नहीं। और सुविधाओं की बात करें तो जो सबसे ज्यादा सुविधाएं हैं वो हिंदुस्तान में है, ना कि भारत में। और भारत जो है वो किसानों का देश है और किसानों के देश में कैसी कई सुविधाएं हैं जो उनको कहीं ना कहीं उन सब सुविधाओं से दूर करती है। इस बीच अगर किसान नोटों की बात करें, इस बीच अगर किसान आर्थिक रूप से बात करें तो किसान कैशलेस नहीं हो सकते हैं। और इस बीच जिस तरीके से उन्होंने नकदी की बात की है, यह जाहिर सी बात है कि सही है, क्योंकि कृषि क्षेत्र जो है वो जीडीपी का 15% ही हिस्सा इस्तेमाल करता है और इस बीच नकदी पर चलती है, क्योंकि इनके पास नकदी होती है और इस नकदी के बिना इन लोगों का जीवन संभव नहीं है, क्योंकि गांव और शहर के बीच की जो दूरियां हैं वो कहते कम हैं, लेकिन वो दूरियां हैं। नोटबंदी के दौरान इस पर इसका असर पड़ा था। Centre for monitoring Indian economy ने बताया कि नोटबंदी के ठीक बाद जनवरी से लेकर के अप्रैल 2017 के दौरान असंगठित क्षेत्र में डेढ़ करोड़ नौकरियां खत्म हो गई थी। नोटबंदी के प्रभाव में संगठित क्षेत्र में भी कुछ नहीं बचा था। नोटबंदी का जो असर था वो काफी वक्त तक देश को देखने को मिला। वहीं सरकार ने जीडीपी को इतनी जल्दबाजी में पेश किया जिससे अर्थव्यवस्था के एक और बड़ा झटका दिया था। जीएसटी को खराब तरीके से लागू किया गया था। इससे पहले भी जीएसटी को लेकर के अगर बात पिछली सरकार की करें तो उन्होंने भी जीएसटी को लेकर के सराहा था। जीएसटी की शुरुआत अगर कहें तो कहीं ना कहीं उनके साथ ही इसकी शुरुआत होती है, लेकिन जिस तरीके से मोदी सरकार ने इसको लागू करते हुए अपनी पीठ थपथपाई थी, उसके बाद इस तरीके से ये एक बार तस्वीरें आई और उन्होंने साफ शब्दों में कहा है कि जीएसटी जो है वो खराब तरीके से लागू की गई थी। मनमोहन सिंह ने कहा कि नोटबंदी और जीएसटी बीजेपी सरकार के पहले कार्यकाल की अस्थायी विरासतें हैं, इसे अर्थव्यवस्था का दूसरे कार्यकाल में भी पीछा नहीं छोड़ रहा है। यानी कि मोदी सरकार के कई ऐसे फैसलों पर फैसलों पर उन्होंने सीधे तौर पर वार करते हुए कहा कि सरकार जो भी फैसले ले रही है वो सरकार को परेशान करेगी। लेकिन इस बीच देखने वाली बात होगी कि क्या वो फैसले जो हैं वो सरकार को परेशान करती है या सरकार जैसे हर जगह घूम करके इसका दावा करती है कि हम देश को विकास की ओर लेके चल रहे हैं, क्या वो विकास सच में सही है? हर सवाल वो आपके सामने भी है, आप भी सोच सकते हैं। और फिलहाल आप हमारे साथ जुड़े रहें और ताजा तरीन खबरों के लिए आप हमें देखते रहें। फिलहाल दीजिए मुझे इजाजत, नमस्कार।
NEWSONE11 के वीडियोस को देखने के लिए चैनल को Subscribe करें और बेल आइकन का बटन दबाएं।